कि ठीक है तो आज को जो हमारा चैप्टर है कल हमने देखिए थोड़ा सा पढ़ा था टूल एंजिनरिंग में अगर आप लोग कहोगे तो मैं इसको फिर से रिकॉर्ड कर दूंगा और आपको मिल जाएगा सारा कुछ कि आज हम पढ़ने जा रहे हैं इरर्ज क्या होते हैं कि सब्जेक्ट हमारा एममाई है कि मारा टॉपिक आज का है कि टॉपिक एरर्ज है अब जैसा कि हम जानते हैं कि जब हम मेजर्मेंट की बात कर रहे हैं मेजर्मेंट कहीं न कहीं जुड़ा होता है आपके अगर हम मेजर्मेंट को साही तरीके से नहीं करेंगे तो हमारा जो भी वैलू आने वाली है जो भी मर रिजल्ट आएगा मान लीजे एक हमको अब्जेक्ट है कि कैं कि हमारा अब्जेक्ट है 3D object है इस तरीके का जिसमें LB edge एनी L into B into H आपको measure करना है L यहां पर है लंबाई B है चौड़ाई और H है height length width height तो अगर इसका volume हम निकालें है इसका volume हम निकालेंगे तो वह हो जाएगा L into B into H लेकिन अगर मान लीजे लंबाई को नापने में हमारी जो error आ रही है जो हमारा measurement के बाद जो measurement आ रहा है वो आ रहा है लंबाई का आ जा रहा है length का length का length आ जा रहा है L plus delta L मुल्ट आ जा रही है अब बी प्लस देल्टा भी और हाइट आ जा रहा है हाइट आ रहा है h plus delta h तो अब जो नया volume आएगा जिसमें error होगा error के वाज़े से जो new volume आएगा वो देखेगा नया आयतन जो होगा हमारा वो क्या आद आएगा वो होगा L plus delta L into V plus delta V into h plus delta h आपको हो सकता है एक बार यह समझ बना कि क्या चल रहा है हम एक्जामपल बान लेते हैं लेट यह आपको अच्छे तरीके समझ में आ जाएगा let L is equal to 10 ठीक है delta L is equal to 0.3 b is equal to 6 delta b is equal to 0.2 and h equal to 4 and delta h is equal to 0.15 अब अगर आप LbH निकालेंगे L into V into h जो actual होना चाहिए और जो measurement में error आ गई आपकी उसको निकालेंगे तो दोनों में आपको काफी ज्यादा अंतर देखेगा साथ साथ आप देख सकते हैं कि पहले क्या रिखा हुआ है निकाला एल गुड़े पी गुड़े एच के हिसाब से यह अगर इसके हिसाब से जो आयता निकालेंगे जो actual volume होगा तो actual volume क्या जाएगा आपका है actual volume हो जाएगा आपका 10 इंटो 6 इंटू 4 240 यूनिट क्यूब आयतन है इसलिए क्यूब लग रहा है यूनिट पे लेकिन लेकिन जैसे ही आप बात करोगे कि अब जो मेजरमेंट के बाद जो अपरेटर ने वैलू निकाली है अगर वो वैलू 10 नहां के 10.03 आ रहा है तो अब क्या हो जा रहा है जो न्यू आ रहा है रीडिंग हमारा वो 10.3 आ जा रहा है 10.3 आ जा रहा है आगे देखीगा 10.3 के बाद दूसरी रिपैलो हमारी आ रही है यह आ रहा है 6.02 यह 6.2 आ जा रहा है और तीसरा जो आ जा रहा है वह आ रहा है 4.15 ठीक है जो भीन की उनिट्स हो और जो अब वॉलूम निकालोगे आप अब जो डेटा निकालेंगे आयतन का अगर उसको आप निकालके देखें तो यानि क्या करना पड़ेगा आपको जो न्यू वॉलूम आएगा न्यू वॉलूम यह न्यू क्यों हो रहा है क्योंकि आपने जो मेट्रमेंट दिख्ती है वो सही नहीं था कि आपको कितना डिफ्रेंट मिलेगा इसको दिखिए करके इन्टू 4.15 इसको एक बार बुड़ा करते हैं दिखते हैं क्या आ रहा है तो करना है 10.3 इंटू 6.2 इंटू 4.15 तो यह आ जा रहा है 265. यह जो बैलू आ रही है क्यारा 265.019 यूनिट तो आप देख सकते हैं छोटी सी गलती मतलब एक छोटा सा एक छोटा सा आपने मेजरमेंट में मिस्टेक किया 10 के जगह आपने नापा 10.3 6 लिए नापा 6.2 और 4 लिए जगह नापा 4.15 जुसोरी होता है जितना सही से आप मेजरमेंट कर लोगे जितना आप मेजरमेंट कर पाईंगे उतना ही बह्तर आपका करें तो आपको यह समझ में आ रहा कि अगर आपके मिजरमेंट में एरर है जो भी अच्छा कैसी हो सकती है कि हम टाइट की अगर बात करें तो देखे हमारा जो एरर है एक कोश्चन हम दोख सुन लेते हैं कि एक यहां देखे एक कोश्चन डूड़ते हैं हम लोग पहले तो जानने की कोसिस करते हैं कि एरर कई टाइप के होते हैं जैसे कुछ फॉर्मूलों में आपका कंबिनेशन करके एरर है जिसमें देखिए कंबाइन होके कई-कई-कई कॉन्टिटीज का है सबसे पहले हम जानना है कि लिमिटिंग इरर या रिलेटिव इरर क्या होती है तो सबसे पहले हम जो जानने कोसिस करते हैं इसको मैं वाइप आउट कर दे रहा हूं अभी बस आपको इतना समझ में आएगा थी अगर एरर आएगी तो उससे जुड़ी कोई कॉन्टिटी बन रही है उसमें और एरर आएगा अब हम पढ़ें रिलेटिव जो हमारा टॉपिक है इसमें है रिलेटिव लिमिटिंग इरर इसमें है अब होता क्या है इसको सुनिए जब हम कोई मेजरमेंट करते हैं तो जो हमारा रिलेटिव लिमिटिंग इरर आता है यह क्या होता है जो इसमें इरर आ रही है ठीक है जो भी इरर आ रहा रहा है नहीं टिल्टा एल डिवाइट बाइट बाइड़ आक्चुवल कॉंटिटी मेजर्ट कॉंटिटी इसके परिवासा लिखें तो इसके परिवासा क्या हो जाएगी जैसे आपको लिखना है रिलेटिव लिमिटिंग इरर का फामुला क्या आएगा देखेंगे रिलेटिव लिमिटिंग इरर इसका फामुला होता है इसको हम एपसाइलन से दिखाते हैं एपसाइलन आर इजिक्वालिटू देल्टा ए अपान ए यहाँ पर आपका देल्टा ए है इसको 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 इस तरीके से भी लिख सकते हैं एपसाइलन जीरो अपान ए एस ठीक है यहाँ पर क्या है एस जो है वो नॉमिनल वैलू है और डेल्टा ए क्या है एस जो है यह नॉमिनल वैलू है और डेल्टा ए क्या है आपका इरर इन मेजरमेंट आपको एक फार्मुला मिल गया रिलेटिव लिम्टिंग एरर का और वह फार्मुला होता है एक्सालिन आर इसफलिटा एफ एस यहां पर डेल्टा एक और एस क्या है और यह नॉमिनल वैलू या एक्सियल वैलू जो आपकी जो आनी चाहिए क्वैंटिटी की वो है ठीक है अब अगर इसको परसंटेज में परसंटेज में निकालना चाहते हैं अगर इसको पर्सेंटेज में निकालना चाहें तो वह हो जाएगा आपका पर्सेंटेज एफसाइलन आर इसकोल टू यार इंटू 100 इसकोल टू डेल्टा ए अपान एस इंटू 100 यह पर्सेंट में आपका जाएगा ठीक है तो पर्सेंटेज रिलेटिव एरर आपके हैं तो इस तरीके से आप इस फॉर्मिले से निकाल सकते हो कि तने पर्सेंट की रिलेटिव किज़ार आ रही है यह आप देख सकते हैं जैसे कोश्चन देखते हैं हम लोग कि किसी भी जो कैप्स्टर की जो वैलू है संधरित का जो वैलू है वो वन माइक्रो फैरेट प्लस माइनस पाइब परसेंट लिखा होता है जैसे अगर आप देखें तो कई बार आपको कोई भी प्रोड़क्ट आप देखें तो उस पर लिखा होता है कि पहलो कौन सा ले रहा है हम लोग अगर हम कई बार देखें तो देखिए जैसे माल लीजे हमारा क्या है कि इसे माल लीजे एक मैनुफेक्ट्टर है उसने क्या बनाया इस संधारित्र बनाया और उसने लिखा कि इसकी जो कैपसिटी है हमता है कैपसिटी है वनमाय क्रो फियरड प्लस माइनस फाइब परसेंट है यह जयानि कोई भी माट जो बन रहा है कैपसिटेन्स कैपसिटर उसकी छहंमता है वनमाय क्रोफैर्ड और उसका वन का फाइब परसेंट तो वन का 5% यह एक्चुल में कितना हो सकता है देखिए 1 प्लस माइनस 1 इंटू 5 डिवाइड बाइ 100 तो यह आ जाएगा इसको आपके करोगे 1 प्लस माइनस कि इतना आ जाएगा वई कोई देखो करने के बाद 5 बाइट 1 बाइट 20 आ जाएगा यानि इसको ले सकते हैं वन प्लस माइनस 1 प्लस माइनस 0.05 यानि यह जो काप्स्टंट की रेंज आ सकती है वो हमारा 0.095 मैक्रो फैरेट से लेकिए और 1.05 माइक्रो फैरेट की दीच में वो सकती है तो जो हमारा लिमिट है जो केश्टंट की वैल्यू है वो लाई करेगी वो लाई करेगी आपका कहां से कहां के बीच में यह लाई करेगी एक बार आप अपर लिमिट जो इसका होगा प्लस 0.05 यानि 1.05 माइप्रो फैरेट आ जाएगा जबकि जो लोवर लिमिट आपका है लोवर लिमिट जो आपका होगा वो आपका आएगा वन माइनस 0.05 तो हमारा जो लिमिट आ जाएंगे इसके इसको जो लिमिट होगे हमारे इसके दो वैलु आ जाएँगे एक हो जाएगा वन प्लस जिरो पॉइंट 05 या जाएगा 1.05 दूसरा हो जाएगा 1-0.05 इसके आ जाएगी 0.95 और यूनिट क्या होगी माइक्रो फैरे तो यहां आप इस एक्जाम्पल से आप देख सकते हो कि अगर कोई इरर आ रही है तो आप उसको कैसे निकालोगे अगर आपको एक्चुल वैलू पता है नॉमनल वैलू यहां पे वन मैक्रो फैरर्टी और फाइप परसेंट जो आपका है वो रिलेटिव एरर है तो उस रिले कैसे मिली अगला कोईशन देखी इसमें लिखा हुआ है एक कोईशन और देखते हैं कि एक जीरो से एक सुपचाज पास्कल मैनोमीटर है जिस पे जो रिक्रेशी है वो वन परसेंट आप फूल स्केल रिटिंग यानि जीरो से एक सब पचास दोसका फूल स्केल का एक परसे इसमें कहा जा रहा है कि जीरो से एक सुपचास पास्कल का मैनोमीटर है जो कि इसमें एक परसेंट की कुरिशी है जो इरर किया है वो है वन परसेंट आप फूल स्केल रिडिंग का है और प्रेशर जो मेजर किया जा रहा है इस पे जरीए वो सेवेंटी फाइब पास्कल है तो कितना इदर है यह बताया जाए अब देखिए इसको कैसे निकाला जाएगा इसको निकालने का सबसे पहले तरीका है सबसे पहले हम निकाले है कि इसको मैं वाइब आउट कर रहा हूँ देखिए इसको में क्या कहा जा रहा है मैनोमीटर है मैनोमीटर है जिसकी रेंज जो हमारी है वह रेंज है जो रेंज है जुरों से यह इंस्टुमेंटर कितना रा रहा है और यह इसकी असर्ट बैलू है तो पहले हम यह करने कोशिज करें यहां कहा जा रहा है कि पूरे फुल स्केल का वन पर्सेंट एर है यार जो है वह हमारा कितना है वन पर्सेंट है हमें डिल्टा यहां णिकालना इंस्टुमेंट सार्व ओर ए सवंक्रिप्टि ए है कि अगर आप डिल्टा निकालने जाओगे तो कैसे निकलाइगए डेटा है हो जाएगा हो जाएगा वन परसेंट इन्टू वन फिफ्टी आपको पता है जब परसेंट हटाना होता तो सो से डिवाइड कर देते हैं तो यह आ जाएगा आपका वन पॉइंट फाइव तो हमारा डेल्टा एज वा गया यह वन पॉइंट फाइब पास्कल का गया है हो आप कि में क्यों ही है क्योंकि चो हमारा वन फिफ्टी है यह किस में है यह पास्कल में इस छो और या आजाएग्स वान पॉइंट फाइब पास्कल कि अब कहा जा रहा है कि आपको निकालना है एखे sio find out करना है यदी सेवेंटी फाइब है अापने चिया हो टीक है कि कर लेते हैं इसको तो यह आज आएगा तो पासकल को नापने में जो इसमें पिरर आएगा लेकिन हमको इसको परसंट में बताना है तो परसंट में करने के लिए उसे बाग दे देंगे इसमें यहां पर थोड़ा गलत हो गया है यह वन पॉइंट था तो यह वन पॉइंट फाइब भी रहेगा और इसको लिखने में गलती हुए थोड़ी सी यह वन पॉइंट फाइब था तो गयो हो जाएगा यह जिर्व और रहा जाएगा बच्छों पास्कर पर्शन सब्सक्राइब पास्कर नहीं आएगा यह कीवल आएगा रहा तो पास्कर नहीं होगा यह बंद अब्द और अब अकुआ अपर आप इसको पर्षेंट मेंक्क Birmarkt करना चाहें है तो पर्षेंट में करने के लिए कितना करना पड़ेगा यार पर्षेंटेज्स क्या्य हो जाएका ऑपका जिरो कौईंट जिरो टू हुआ कि कोई भी measurement हो हम इर्र की बात कुम करते है विन्ला के को भी मेजर्मेंट perfectly perfectly accuracy के साथ नहीं किया जा सकता इसलिए ज़लूरी यह है कि might find करके उसे eliminate कर दिया जाया है यहां हमें errors की पूरीander कारी हो हमारे मेजरमेंट में किसन करेंः हो रहे हैं और उनका करते हैं तक कि हम उनको रिडियूस कर सकते हैं अगर हमारे पास के बारे में जानकारी ही नहीं रहेगी एर्स के बारे में कोई इंफॉर्मेशन ही नहीं रहेगा तो उसे हम रेडियूस नहीं कर पाएंगे रेडियूस करना तभी पॉसिबल है जब आप फुल फ्लेज उसके बारे में नॉलेज हो वाइब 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 एरियुस तो यह तो हम अगर एक क्लासिफिकेशन की बात करें तो तीन तरीके से कह सकते हैं पहला है ग्रॉस एरर दूसरा है सिस्टमाटिक एरर और तीसरा है रैंडाम एरर इनको हम एकित करके समझते हैं हमारे एरर्स के जो तीन टाइप हैं वो है देखे एरर हो गया पहला ग्रॉस एरर सिस्टमाटिक और तीसरा है रैंडाम तो तो ग्रॉस एरर सिस्टमाटिक एरर और रैंडाम यह हमारे टीन एरर के टाइप हुए कि करके हम इनको डिस्टमाटिक करते हैं सबसे पहले क्या एक ग्रॉस एरर क्या होता है जो मारा ग्रॉस एरर होता है कि यह स्टिक वजह से आता है इस क्लास आप एरर में ली कवर स्यूमन श्टिक इन रीडिंग इंस्टुमेंट्स atamente दो मेन भिकलाद का तैकर पड़नाय को पढ़ने में हो या रीडिंगी को सकती है पहला कि अस्थिस तो आप इंस्ट्रमेंट से पढ़िजिए पाए तुसा आप आपने उसके रीडिंग को रिकॉर्ड नहीं से कर पाया और तीसरा क्या है कि आपने जो किया जो भी किल विसन आपसे हुआ वो गलत था ठीक उसमें कुछ एरड थी कुछ कमिया थी यह जो हमारा इरड टाइप का है यह ग्रॉस इरड में आता है अब इसके रिस्पॉंसिबिलिटी किसकी है यहीं क्यों रहा है अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा तो जो बड़ी वजह है वो जो इसका ऑपरेटर है जो इंस्ट्रुमेंट को चला रहा है उसकी वजह से इरड आ रहा है अब बड़ा जो इश्व है ग्रास का वो क्यों हो रहा है क्योंकि हमारा इंस्ट्रुमेंट को जो ऑपरेटर है उसकी यह प्रॉब्लम है उसी प्रॉब्लम की वजह से उसको यह इरड आ रही है अब देखें कि अगर आप देखें कि कभी-कभी अगर मान लीजिए हमारा एक्च्वल जो टंपरिचर आ रहा है थोटीवन पॉइंट फाइब्री संटिग्रेट है लेकिन आपने गलती से पढ़ लिया इसको ट्वंटीवन फाइब्री संटिग्रेट है ठीक है ओप्रेटर के सामने कि अब ये रिडिंग को क्या कर सकता है रिकॉर्डिंग के तौरान बदल सकता है ठीक है जैसे दूसरा एक्जामपल है वो ट्वंटी फाइफ पॉइंट डिवरी संटिग्रेट को गलती से पढ़ लेट ट्वंटीएट पॉइंट पॉइंट फाइब्रेट अब चहां तक जरूर होते हैं कुछ ने कुछ गल्दियां तो हुँमन से हो जाती है कि कम्प्रीटली जो हमारा ग्रॉस के रर का इलिमनेशन है यह इंपॉसिबल टाइप का है यह आप से कैसे कैसे दूर होगा जब दो करते जाएंगे आप आपका कहीं ने कहीं आपका जो एक्स्पिरियंस पड़ता जाएगा आप से गलती होने के चांच उस फील में कम होते जाएंगे लेकिन अगर आप यह कहिए कि बिना किसी गलती के आपने ग्रॉस एरर को अटा दिया तो इसू है नहीं हो सकता सम ग्रॉस एरस आर इसली डिटेक्टेड वाइल अधर्स में भी इस प्रफिक दिटेक्ट यानि उने इरर में कुछ गलतीयां जो है जो आत्मियों से होती है वह आसानी से दिक्ट आती है जिन गलतियों को पकड़ पाना काफी कटिन है तो उन से निजात पाना तो प्रेक्टिकली इंपॉसिबल है और आखरी में देखिये जिए इस लिए इनकी इंपॉसिबल होती है लेकिन फिर वे इनको दो कटेगरी में बाटा जा सकता है जिससे इनको दूर क्या जा सके सबसे पहले क्या है कि अत्रिक साधानी बरतनी चाहिए जब भी आप रीडिंग लें या डेटा को रिकॉर्ड कर रहे हैं डेटा रिकॉर्डिंग का मतलब होता है जो भी डेटा मिल रहा है उसे नूर्ट करके रखना दूसरा क्या है हमारा दो तीन या उससे अधिक रीडिंग को लेके उनका अवरेज लिया जाए जाए कि सबसे पहला काम क्या है अगर आपको ग्रास एरर को करना है तो सबसे पहला काम आपका है कि आप सिंप्ली क्या करिए रिकार्डिंग और रीडिंग कर समय डेटा के अथ्यदिक साधानी बरतिये दूसरा हमारा का क्या है कि आपको जबी भी ताइम रहे जबी भी आप निकाल रहे हैं तो आपको सिंप्ली तो या 2 से अधिक तब तीन या चार जो भी आप रिडिंग लेए जो भी तिन चार बार एक ही रिडिंग लें गें उसके बाद भी है तो यह तो हमारा रहा और यहां पे और समझना चाहिए कि अगर आपने किवल एक ही रीडिंग ली है तो उस पे बरोसा कर पाना काफी काफी डिफिकल्ट है कठीन होना चाहिए कि एक रीडिंग में सिंगल रेडिंग में काफी सारे आने के चांस रहते हैं तो यह तो हमारा आज का जो रसका टॉपिक था जिसमें हमने रस पढ़े कुछ नवरकल लगाए और फिर हमने घ्राश किरा पर बात की कर दो हमारा आने की